दोस्तों इस वीडियो में बात करूंगा जून की सभी सरकारी नौकरियों की जिसके बारे में आपको डिटेल में जानकारी दी जाएगी और इसका एप्लिकेशन फॉर्म कैसे भरना इसके बारे में बताया जाएगा लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इ सबसे पहली जॉब जो है उत्राखंड पोस्ट आफिस द्वारा निकाली गई है अगर पोस्ट नेम की बात करें तो ग्रामीन डाक सेवक असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर और ब्रांच पोस्ट मास्टर तधा डाक सेवक की वेकंसी है नंबर अब वेकंसी की बात कर इसके लिए All Over India Candidate Apply कर सकते हैं फॉर्म को कैसे भरना है इसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया है डिटेल में आप उसको देख सकते हैं और इस लिंक पे क्लिक करके आप इसके नोटिफिकेशन को पढ़ सकते हैं मैंने इसके लिए इस पोस्ट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया आप वहाँ पर जाकर डिटेल में चेक कर सकते हैं तो चलिए बात करते हैं अगली जॉब की अगली जॉब जो है हर्याना पोस्ट आफिस द्वारा निकाली गई है पोस्ट नेम की बात करें तो इसमें भी ग्रामीन डाक सेवर ब्रांच पोस्ट मास्टर, असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर और डाक सेवर की वेकेंसी है टोटल वेकेंसी की बात करें तो इसमें टोटल 608 वेकेंसी है और form बनने की last date जो है 7 July 2020 है आप इससे पहले form को जरूर फिल कर दें और अगर education qualification की बात करें तो इसके लिए candidate को 10 पास होना चाहिए job location की बात करें तो इसके लिए job जो हरियाना होगी detail में जानकारी के लिए मैंने link description में दे दिया आप वहाँ पर जाकर detail में जानकारी ले सकते हैं अब बात करते हैं अगली job की जो मद्यप्रदेश post office द्वारा निकाली गई है अगर इसमें post name की बात करें तो ग्रामीन डाक सेवक की post है total vacancy इसकी बात करें तो 2834 vacancy है फॉर्म बनने की last date 7 July 2020 है वहीं पर अगर education qualification की बात करें तो इसमें apply करने के लिए candidate को दस्वीक अच्छा पास होना चाहिए job location इसका मध्यप्रदेश होगा अगली job जो है दिल्ली ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन लिमिटेट बारा निकाली गई है आप इससे पहले form को जरूर फिल कर दें अगर education qualification की बात करें तो candidate को दस्वी पास होना चाहिए और job location जो है इसकी दिल्ली होगी अगली job जो है आर्मी रेली भरती की है ये आर्मी रेली भरती जो है हर्याना में conduct की जा रही है form बनने की इसकी last date जो है 15 June 2020 है education qualification की बात के हैं तो 8-10-12-12 और graduation pass candidate apply कर सकते हैं रेली के बारे में detail में जानने के लिए आप इस link पर click करके detail में जानकारी ले सकते हैं और form को कैसे फिल करना इसके बारे में जान सकते हैं तो ये थी इस महिने की सभी सरकारी नोकरियों की जानकारी इसके अलावा आप मेरे telegram group को join कर सकते हैं जिससे आपको वहाँ पर सभी latest job के notification सबसे पहले मिल सकेंगे और ये वीडियो कैसा लगा मुझे comment section में जरूर बताएं ये वीडियो देखने के लिए और मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद